The Lallantop Show is sponsored by KhataBook in association with CoinSwitch Kuber.
झंझट से मुक्ति, खाता बुक से दोस्ती। खाता बुक, बिज़नेस हुआ इजी।
नमस्कार, मेरा नाम प्रतीक्षा है और आप देख रहे हैं The Lallantop Show. Petrol के बाद अब डीजल भी देश के कई हिस्सों में सौ रुपए प्रति लीटर के पार हो गया है। हम जानते हैं कि पेट्रोलियम उत्पादों की बढ़ती कीमत में अंतर्राष्ट्रीय बाजार का उतना हाथ नहीं है जितना कि केंद्र और राज्यों द्वारा लगाए गए टैक्स का। तो आज The Lallantop Show की बड़ी खबर में हम यही सवाल उठाएँगे कि सरकार टैक्स कम क्यों नहीं कर रही। गाड़ी भगाने के साथ साथ खाने का तेल भी रिकॉर्ड बना रहा है। सरसों का तेल दो सौ रुपए प्रति लीटर के पार है। सरकार ने पहले कहा था कि मिलावट बंद हुई है इसलिए रेट बढ़ गया। अब नीति बदलने की बात हो रही है, इस पर भी बात होगी, लेकिन पहले देखिए ये वीडियो।
वीडियो वीडियो शूट कर रहा हूँ ना मैं। वैक्सीन नहीं करना है तो मत करो, पिटाई क्यों करते हो? पत्थर क्यों मार दिया है? वैक्सीन नहीं करना है मत करो।
ये वीडियो कश्मीर के बांदीपोरा के चोटीमुल्ला गाँव का बताया जा रहा है। यहाँ स्वास्थ्य कर्मियों की एक टीम लोगों को कोरोना का टीका लगाने पहुँची थी, लेकिन वैक्सीन को लेकर तमाम अफवाहों के शिकार लोगों ने कथित रूप से वैक्सीनेशन टीम पर ही हमला कर दिया, पत्थरबाजी करने लगे। वीडियो में टीम का एक व्यक्ति कहते सुनाई दे रहा है कि वैक्सीनेशन नहीं कराना तो मत कराओ, लेकिन हमला क्यों कर रहे हो। एक तरफ कोरोना के खिलाफ जंग में वैक्सीनेशन को ही सबसे प्रभावी हथियार बताया जा रहा है, दूसरी तरफ इस तरह के दुर्भाग्यपूर्ण वीडियो सामने आ रहे हैं। जरूरी है कि लोगों को इस स्तर तक जागरूक किया जाए कि वे वैक्सीन के असल महत्व को समझ सकें और डॉक्टरों, स्वास्थ्यकर्मियों पर हमला करने वालों से तो कानून निपटेगा ही। बताते चलें कि अभी हफ्ते भर पहले ही बांदीपोरा का गाँव बेयान देश का पहला ऐसा गाँव था जिसने 18 से 44 आयु वर्ग के सभी लोगों का वैक्सीनेशन कर दिया था। हफ्ते भर बाद ही एक अन्य गाँव ने बांदीपोरा को शर्मसार कर दिया।
भाई साहब, Bitcoin में trade करने के लिए कम से कम कितने पैसे चाहिए?
सिर्फ सौ रुपए में स्टार्ट कर सकते हो। And takes only five minutes. CoinSwitch Kuber download करो और Bitcoin में trade करो। फास्ट, क्रेडिबल, फ्लेक्सिबल। trade कर, बेफिक्र।
खैर, अब चलते हैं दिन की सुर्खियों की तरफ।
कोरोना संक्रमण के आंकड़े पिछले 24 घंटों के दौरान देश में नए मामले आए हैं बासठ हजार चार सौ अस्सी, ठीक हुए हैं अट्ठासी हजार नौ सौ सतहत्तर और मौतें हुई हैं एक हजार पाँच सौ सत्तासी। इन सबको मिलाकर देश में कुल मामले दो करोड़ नवासी लाख चौसठ हजार एक सौ सैंतीस, ठीक हुए मरीज दो करोड़ पिचासी लाख अस्सी हजार छह सौ सैंतालीस, कुल मौतें तीन लाख तिरासी हजार चार सौ नब्बे। अगली सुर्खी पश्चिम बंगाल से। यहाँ बीजेपी कार्यकर्ता देबाशीष आचार्य की 17 जून को संदिग्ध हालत में मौत हो गई। वहीं देबाशीष आचार्य, जिन्होंने 2015 में एक भरी जनसभा के मंच पर चढ़कर अभिषेक बनर्जी को थप्पड़ मार दिया था। अभिषेक टीएमसी के नेता हैं और बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के भतीजे हैं। अब देबाशीष की मौत के बाद उनके परिजनों का आरोप है कि उनकी हत्या हुई है। देबाशीष आचार्य को 17 जून की सुबह कुछ लोगों ने गंभीर हालत में मिदनापुर में तोमलुक जिला अस्पताल में भर्ती करवाया था। इसके कुछ घंटों बाद ही उन्होंने दम तोड़ दिया। इंडिया टुडे के रिपोर्टर अनुपम मिश्र ने अस्पताल के रिकॉर्ड के हवाले से बताया कि तड़के सुबह चार बजकर दस मिनट पर कुछ लोग देबाशीष को लेकर अस्पताल गए थे। भर्ती कराने के बाद वो लोग चले गए। घायल देबाशीष ने दोपहर में दम तोड़ दिया। देबाशीष के परिजनों को जैसे ही घटना का पता चला वे अस्पताल पहुंचे। पुलिस को जानकारी दी गई। पुलिस की शुरुआती छानबीन में पता चला कि 16 जून की रात देवाशीष अपने दो दोस्तों के साथ कहीं गए थे। एक चाय की दुकान पर सभी ने चाय पी। इसी दौरान देवाशीष के पास किसी का फोन आया था। वो दोनों दोस्तों को छोड़कर वहां से निकल गए। इसके कुछ घंटे बाद जख्मी हालत में उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया। पुलिस अब ये पता लगाने में जुटी है कि देबाशीष को अस्पताल में भर्ती कराने वाले आखिर कौन थे। तीसरी सुर्खी में बात स्टूडेंट्स की। सीबीएसई के बाद अब यूपी बोर्ड ने भी 10वीं और 12वीं की परीक्षाओं के लिए मार्किंग स्कीम तैयार कर ली है। 12वीं के छात्रों को 50 40 10 के फॉर्मूले से पास किया जाएगा, यानी उनकी 10वीं के नंबरों का वेटेज 50% रहेगा, 11वीं के नंबरों का 40% और 12वीं के प्री बोर्ड के नंबरों का वेटेज 10% होगा। इसी तरह 10वीं के रिजल्ट तैयार करने के लिए 50% वेटेज 9वीं के नंबरों का लिया जाएगा और 10% वेटेज 10वीं के प्री बोर्ड के नंबरों का। इन दोनों के आधार पर ही छात्रों को नंबर दिए जाएंगे। यूपी बोर्ड का फॉर्मूला सीबीएसई बोर्ड के फॉर्मूले से एकदम अलग है। यूपी बोर्ड ने ज्यादा वेटेज 10वीं बोर्ड के एग्जाम के नंबरों को दिया है, जबकि 12वीं के इंटरनल एग्जाम के नंबरों का वेटेज केवल 10% का है। ऐसा इसलिए क्योंकि यूपी बोर्ड के कई स्कूलों में प्री बोर्ड परीक्षाएं आयोजित नहीं हो पाई थीं और इंटरनल एग्जाम के नंबर बोर्ड को नहीं मिल पाए थे। कोरोना की सेकेंड वेव के बीच सरकार ने 10वीं और 12वीं की बोर्ड परीक्षाएं रद्द कर दी थी। यूपी बोर्ड में 10वीं के करीब उनतीस लाख चौरानवे हजार और 12वीं के छब्बीस लाख दस हजार स्टूडेंट्स हैं। इनको बिना परीक्षा लिए पास करने की बात आई तो इसी के लिए ये फॉर्मूला तैयार किया गया है। यूपी बोर्ड ने यह मार्किंग स्कीम तैयार करने के लिए राज्य के शिक्षकों और अभिभावकों से सुझाव मंगाए थे। 3900 से ज्यादा सुझाव आए थे, जिसके आधार पर यह फॉर्मूला तैयार किया गया है। प्रदेश के डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा ने नीट की परीक्षाओं पर कहा कि ये केंद्र सरकार का मसला है और फिलहाल सभी विकल्पों पर विचार किया जा रहा है। इन विकल्पों में परीक्षा का समय घटाना, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस शामिल करना जैसी बातें शामिल हैं।
चौथी सुर्खी यूपी की सियासत से। रक्षा मंत्री और लखनऊ से सांसद राजनाथ सिंह ने साफ कह दिया है कि सूबे में 2022 में होने वाले विधानसभा चुनाव में वर्तमान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ही भाजपा की ओर से मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार होंगे। राजनाथ ने कहा कि योगी आदित्यनाथ ने अब तक अच्छा काम किया है। योगी खुद कोरोना संक्रमित होने के बावजूद आइसोलेशन में रहकर काम करते रहे, इसलिए उनके परिश्रम पर कोई भी सवालिया निशान नहीं लगाया जा सकता है। यूपी में मुख्यमंत्री पद का चेहरा वही होंगे। राजनाथ का ये बयान ऐसे समय में आया है जब सूबे के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने खुद एक तरह से योगी आदित्यनाथ की दावेदारी पर सवाल उठाए थे। एक रोज पहले ही केशव प्रसाद मौर्य ने कहा था कि 2022 के चुनाव में पार्टी का चेहरा कौन होगा या पार्टी का नेतृत्व कौन करेगा, ये तय करने का काम केंद्रीय नेतृत्व का है। दरअसल बीते कुछ दिनों से यूपी की सियासत में लगातार गर्मा-गर्मी बनी हुई है। योगी आदित्यनाथ दिल्ली आकर अमित शाह और नरेंद्र मोदी से मिले, फिर संगठन के नेता बीएल संतोष लखनऊ जाकर नेताओं से मिले। इसके बाद से चर्चाओं का बाजार गर्म है। अगली सुर्खी सुप्रीम कोर्ट से है। सुप्रीम कोर्ट में आज फिर दिल्ली की दंगा केस में छात्रों पर यूएपीए लगाने वाले मामले की सुनवाई हुई। 15 जून के दिल्ली हाई कोर्ट के आदेश पर 17 जून को जाकर अमल हुआ था और नताशा नरवाल, देवांगना कलिता और आसिफ इकबाल तन्हा को जमानत पर रिहा कर दिया गया था। ये तीनों छात्र 2020 के दिल्ली दंगों से जुड़े केस में एक साल से अधिक समय से जेल में बंद थे। इन पर यूएपीए के तहत आरोप लगे थे। दिल्ली हाईकोर्ट ने इस मामले में यूएपीए लगाने पर तीखी टिप्पणी की थी। आज सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि वो इस संबंध में हाईकोर्ट के फैसले और यूएपीए को लेकर उसकी टिप्पणियों से संतुष्ट नहीं है। कोर्ट ने कहा है कि इस संबंध में हाईकोर्ट के फैसले को आधार मानकर भविष्य में कोई फैसला नहीं दिया जा सकेगा। ये बात सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली पुलिस की उस टिप्पणी पर कही जिसमें उसने कहा था कि हाईकोर्ट ने इस केस में यूएपीए को सिर से पांव तक पलट कर रख दिया और इसी के आधार पर आरोपियों को जमानत दी गई। आखिरी सुर्खी हरदीप सिंह पुरी के एक बयान से जुड़ी है। मंत्री जी ने आज जानकारी दी कि प्रधानमंत्री ने पंजाब के लिए 41 ऑक्सीजन प्लांट्स का आवंटन किया। नागरिकता संशोधन कानून के जरिए हजारों भाइयों बहनों को पनाह दी। गुरुद्वारों के लंगर को जीएसटी से मुक्त किया। वो ये भी कह रहे हैं कि किसान कानूनों को लेकर कोई शुभा तो आइए, साथ बैठकर बात कर सकते हैं। ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि प्रदर्शन स्थल से रेप की खबरें आ रही हैं, इसकी जांच होनी चाहिए। ये सारी बातें हैं इन्फॉर्मेशन नॉलेज क्या है बताइए, हम बताते हैं। पंजाब में चुनाव आने वाले हैं। खैर, अब चलते हैं दिन की बड़ी खबर की तरफ। एक दौर था जब पेट्रोल और डीजल के भाव में इजाफा होता था तो अगले दिन अखबार के फ्रंट पेज पर बड़ी-बड़ी हेडलाइन होती थी। भाव बढ़ने की खबर सुनते ही लोग पेट्रोल पंप पर टंकी फुल कराने के लिए पहुंच जाते थे ताकि नई रेट ना लगे। अब ऐसा लगता है कि पेट्रोल और डीजल के भाव बढ़ना तो कोई खबर ही नहीं है, लगभग रोज ही भाव बढ़ रहे हैं। पहले पेट्रोल सौ रुपये पार गया और अब डीजल भी देश के कई हिस्सों में सौ वाले आंकड़े को छू गया है।
तेल के भावों की इस रेस में इस बार एडिबल ऑयल भी दौड़ रहा है। पिछले एक साल में खाने का तेल जितना महँगा हुआ, उतना एक दशक में नहीं हुआ था। गरीब हो या अमीर, हर घर में तेल इस्तेमाल होता है और इसका भाव बढ़ने का असर देश के हर घर पर पड़ता है। एक तरफ सरकार कह रही है कि वो कोरोना से लोगों को राहत देने के लिए आर्थिक पैकेज दे रही है, दूसरी तरफ बढ़ी हुई महँगाई से गरीबों की जेब और खाली हो रही है। तो क्या सरकार कीमतें नियंत्रित करना नहीं चाहती है या उसकी कोई मजबूरी है? इसी पर आज विस्तार से बात करेंगे। पहले बात एडिबल ऑयल की करते हैं। Edible oils यानी खाने के काम में लिए जाने वाले तेल। हमारे देश में सरसों, मूंगफली, सोया, सूरजमुखी, पाम और वनस्पति का तेल ही मुख्यतः इस्तेमाल होता है। अगर आप घर का सामान खरीद कर लाते हैं तो आपको पता होगा कि पिछले एक साल में सरसों या दूसरे तेल के दामों में कितनी बढ़ोतरी हुई है। डेढ़ से दो गुना तक कीमतें बढ़ी हैं। पिछले दस साल में खाने के तेल के दाम अचानक इतने नहीं बढ़े। साल भर से पहले अगर तेल के दाम बढ़ते भी थे तो दस बीस रुपए किलो वाली बढ़ोतरी होती थी, लेकिन पिछले कुछ महीनों में तो जैसे तेल के भाव एक्सेलरेटर पर पैर रखकर ही बैठ गए हैं। सरसों के तेल का उदाहरण लेते हैं। कंज्यूमर अफेयर्स मिनिस्ट्री के आंकड़ों के मुताबिक 15 जून को दिल्ली में एक किलो पैक्ड सरसों के तेल का भाव एक सौ सतहत्तर रुपए था। लखनऊ में ये रेट दो सौ पाँच रुपए है। अगर पूरे देश के एवरेज की बात करें तो एक सौ इकहत्तर रुपए में सरसों का एक किलो तेल आ रहा है, जबकि पिछले साल मई के आखिर में एक किलो तेल सरसों का एक सौ अट्ठारह रुपए में आता था। इसी अनुपात में और भी तेलों की कीमत बढ़ रही है। अब तेल की कीमत क्यों बढ़ी और सरकार का इसमें रोल कहाँ आता है, ये समझते हैं। बाजार में हर चीज की कीमतें सामान्य दिनों में डिमांड और सप्लाई के नियम से तय होती हैं। अगर डिमांड और सप्लाई में से कोई एक भी फैक्टर कम या ज्यादा होता है तो कीमतें सामान्य रूप से कम या ज्यादा होती हैं। तो अभी तेल की बढ़ती कीमतों के संदर्भ में पहले डिमांड की बात करते हैं। देश में अचानक तेल की ज्यादा डिमांड हो गई है, ऐसा नहीं है। साल दर साल देश में तेल की खपत थोड़ी बहुत बढ़ती है। ग्रामीण इलाकों में सरसों का तेल ज्यादा इस्तेमाल होता है और शहरी इलाकों में सूरजमुखी और सोयाबीन के रिफाइंड ऑयल की खपत ज्यादा है। तेल का इस्तेमाल किस गति से बढ़ रहा है, ये समझने के लिए हमारे पास आंकड़े हैं। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक साल उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में तेल की खपत प्रति व्यक्ति ग्रामीण इलाकों में औसतन तीन सौ सत्तर ग्राम थी और शहरी इलाकों में चार सौ अस्सी ग्राम थी, यानी एक आदमी औसतन इतना तेल खाता था। दो हज़ार ग्यारह-बारह में बढ़कर यह आंकड़ा ग्रामीण इलाकों में छह सौ सत्तर ग्राम और शहरी इलाकों के लिए आठ सौ पचास ग्राम हो गया, यानी लगभग दो गुना। इसके बाद का प्रति व्यक्ति वाला आंकड़ा उपलब्ध नहीं है, लेकिन ओवरऑल जो खपत का आंकड़ा है वो बताता है कि तेल की डिमांड साल दर साल बढ़ती है। डिमांड का ग्राफ धीमे-धीमे ऊपर जा रहा है, यानी ये बात बिल्कुल नहीं है कि इसी साल लोगों ने तेल ज्यादा खाना शुरू कर दिया हो और उसकी वजह से भाव बढ़ रहे हों।
तो भाव बढ़ रहे हैं सप्लाई के सिरे पर। देश में तेल की जितनी खपत होती है उतना हमारे यहाँ पैदा नहीं होता है, बाहर से आयात करना पड़ता है। साल 2019-20 में हमारा कुल तेल उत्पादन लगभग एक करोड़ दस लाख टन था और मांग थी दो करोड़ चालीस लाख टन की, यानी घरेलू उत्पादन के बीच करीब एक करोड़ तीस लाख टन तेल कम पड़ रहा था। ये कमी आयात से दूर होती है। आधे से ज्यादा तेल हमें विदेश से मंगवाना पड़ता है और जितना तेल आयात करते हैं उसका छियासी फीसदी हिस्सा सोयाबीन और पाम ऑयल का होता है। पाम ऑयल हम इंडोनेशिया या मलेशिया से आयात करते हैं। इसलिए अंतर्राष्ट्रीय बाजार में एडिबल ऑयल की कीमतों से हमारे देश में भी कीमतों पर असर पड़ता है। साल भर में अंतर्राष्ट्रीय बाजार में तेल का भाव बढ़ा है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भाव क्यों बढ़ रहा है, इसकी कई वजह हैं। एक वजह तो ये मानी जा रही है कि खाने के तेल का इस्तेमाल ईंधन के लिए भी होने लगा है। अमेरिका, ब्राजील जैसे देशों में सोयाबीन के तेल से रिन्यूएबल एनर्जी तैयार की जा रही है। इसके अलावा कई और भी फैक्टर्स हैं जो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में खाने के तेल की कीमत बढ़ा रहे हैं, जैसे इंडोनेशिया और मलेशिया में एक्सपोर्ट ड्यूटी बढ़ना, लेबर की दिक्कतें या लानीनिया तूफान से नुकसान। तेल महंगा होने की कुछ वजह solvent extractors association of India के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बीवी मेहता ने इंडिया टुडे को बताई। इनके मुताबिक पाम ऑयल में बहुत मेहनत लगती है और मलेशिया जो पाम ऑयल का बड़ा निर्यातक है वो माइग्रेंट लेबरर्स पर डिपेंड रहता है। कोरोना में बॉर्डर सील होने की वजह से लेबर की कमी हो रही है, इससे प्रोडक्शन पर असर पड़ा है। तो जाहिर है अंतर्राष्ट्रीय बाजार में खाने के तेल की कीमतें तो हम नियंत्रित नहीं कर सकते, लेकिन भारत की सरकार ये जरूर तय कर सकती है कि वो महंगा तेल भारत के लोगों को थोड़ा और सस्ता कर मिल सके। आयात पर शुल्क घटाकर ऐसा किया जा सकता है। और सरकार आयातित तेल पर कितना टैक्स लेती है? 2 फरवरी 2021 के बाद से ये रेट पैंतीस दशमलव सात पाँच फीसदी से लेकर साठ फीसदी तक है। इसमें इंपोर्ट ड्यूटी के अलावा एग्रीकल्चर सेस और सोशल वेलफेयर सेस भी शामिल है। मिसाल के तौर पर रिफाइंड और ब्लीच्ड पाम ऑयल, जिसे आरबीडी पाम ऑयल कहते हैं, इस पर टैक्स करीब साठ फीसदी है। क्रूड और रिफाइंड सोयाबीन पर टैक्स अड़तीस फीसदी से उनचास फीसदी के बीच है। तो अगर आयात शुल्क में सरकार रियायत देती है तो तेल की कीमतें कम हो सकती हैं, लेकिन सरकार ऐसा करती नहीं दिख रही है। दो तीन दिन पहले सरकार की तरफ से बयान आया था कि अब एडिबल ऑयल की कीमतें घटने लगी हैं, लेकिन तेल ज्यादा सस्ता होता दिख नहीं रहा है। तो क्या सरकार को इंपोर्ट ड्यूटी घटानी चाहिए? जानकारों की राय सुनिए।
अभी एक हफ्ते तक, पंद्रह दिन पहले तक सरकार और सरकार के मंत्री और नेता अनौपचारिक चर्चाओं में भी खाने वाले तेल की या किचन की महंगाई पर चर्चा करते दिख रहे थे और उनको लग रहा था कि अगर इम्पोर्ट ड्यूटी कम कर देंगे तो थोड़ा तेल सस्ता हो जाएगा। तर्क यह है सरकार का कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में एडिबल ऑयल की कीमतों में थोड़ी गिरावट आई है, यानी जो उनका पीक था मार्च अप्रैल मई, खासतौर से अप्रैल मई में, उससे नीचे आई है, तो इसलिए इसमें गिरावट की संभा की कटौती की ज़रूरत नहीं है। दूसरी चीज़ ये कि सरकार ये भी मान रही है कि खरीफ की बुआई शुरू हो गई है, तीन चार महीने में में खरीफ की फसल भी आ जाएगी, खरीफ के साथ नया तिलहन बाजार में आने लगेगा, तो उसका भी असर कीमतों पर पड़ेगा। लेकिन यहाँ एक चीज समझना जरूरी है कि सरकारें जैसे सोचती, बाजार बिल्कुल वैसे नहीं सोचता है। बाजार में इन्फ्लेशन की एक्सपेक्टेशन एक बार बन जाती है, है खासतौर से खाने पीने की चीजों की महंगाई जो इंपोर्ट से ड्राइव होती है, जिसकी कीमतों का को अंतर्राष्ट्रीय बाजार की कीमतें प्रभावित करती हैं, चाहे वो गाड़ी में डालने वाला तेल हो या पेट में डालने वाला तेल हो तेल हो, चाहे आपकी कढ़ाई में पड़े या आपकी गाड़ी में पड़े, वो दोनों अंतर्राष्ट्रीय बाजार ड्राइव करता है। तो सरकार इंपोर्ट ड्यूटी घटा ना घटाकर सरकार ने बाजार में महंगाई बनाए रखने का संकेत दिया है। यानी ये जो इन्फ्लेशनरी एक्सपेक्टेशन का खाद्य तेल की कीमतों में बनी हुई है, ये और आगे तक बनी रहेगी, क्योंकि यही एक ट्रिगर था जहां शायद व्यापारी या उत्पादक के डरता कि चलिए अब तो सस्ता का तेल आने लगा तो थोड़ी बाजार में कीमतें घटा दी घटा दी जाए। उसके घटने की गुंजाइश हमें फिलहाल अभी कम से कम खुदरा लोगों के लिए के लिए जो रिटेल कंज्यूमर है उनके लिए कम होने की गुंजाइश शायद नहीं दिखाई देती, जब तक कि खरीफ की तिलहन की फसल बाजार में में नहीं आ जाएगी।
ये तो हुई कढ़ाई में डालने वाले तेल की बात। अब गाड़ी में डालने वाले तेल की बात करते हैं। पेट्रोल के बाद डीजल भी लगभग सौ रुपये लीटर हो चुका है। आपके पास वाहन हो या ना हो, डीजल और पेट्रोल के भाव बढ़ने का असर हर एक पर पड़ता है। तेल की कीमतों के साथ हर चीज़ की महंगाई जुड़ी हुई है और खाने के तेल की तरह petrol Diesel के भाव पर सरकार अंतर्राष्ट्रीय कीमतों को भी जिम्मेदार नहीं बता सकती। आज से 10 साल पहले मई 2011 में पेट्रोल का भाव करीब तिरसठ रुपये प्रति लीटर था और तब अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल का भाव आज से ज्यादा था। अभी क्रूड ऑयल बहत्तर डॉलर प्रति बैरल है, फिर पेट्रोल का भाव लगभग दो गुना है। और फिर यहाँ बात आ जाती है सरकार के टैक्स की। इस शो में हम कई बार चर्चा कर चुके हैं कि एक लीटर पेट्रोल पर केंद्र सरकार और राज्य सरकारें किस तरह से टैक्स बढ़ाती रहती हैं। दोनों तरफ का मिलाकर अभी पेट्रोल पर डेढ़ सौ फीसदी और डीजल पर एक सौ बीस फीसदी के करीब टैक्स है। सरकार अपने टैक्स में कोई कटौती नहीं करना चाहती। जब अंतर्राष्ट्रीय बाजार में तेल 40 से 50 डॉलर प्रति बैरल था, तब भी सरकार इतना ही टैक्स ले रही थी और अब कच्चा तेल महंगा हुआ है तो भी टैक्स में कटौती नहीं हुई है। तो क्यों केंद्र और राज्य की सरकारों सरकारें डीजल और पेट्रोल पर इतना टैक्स वसूल रही हैं? ये किस तरह की सरकार नीति है? सुनिए इंडिया टुडे के संपादक अंशुमन तिवारी से।
पहली चीज तो ये कि जो आपने ब्रेंट की प्राइस की तरफ रेफर किया, ब्रेंट का प्राइस सबके लिए एक जैसा है, चाहे वो 65 हो या 72 हो या 74 हो। ब्रेंट की कीमतों में बढ़ोतरी शुरू हुई जब वैक्सीनेशन की प्रक्रिया बेहतर हुई काफी सारे देशों में दिसंबर के बाद से हमने ब्रेंट की कीमतें बढ़ते देखी, पर ब्रेंट की कीमतें उस समय भी कम थी जब भारत में petrol Diesel की कीमतें पिछले साल से बढ़ रही थी। तो पहली चीज तो ये कि ब्रेंट की कीमतों का petrol Diesel की कीमतों से कोई सीधा रिश्ता नहीं है, सिवा इसके कि जब उस जब अंतर्राष्ट्रीय बाजार में उसकी कीमत बढ़ती है तो सरकार को एक शेडो मिल जाता है जिसके पीछे वो खड़ी हो जाती है, पर जब गिरती है तो कीमतें बढ़ती रही हैं। ये एक स्थापित सत्य है जिस सत्य का सामना हम कर रहे हैं।
दूसरी चीज़ ये कि कीमत कच्चा तेल दुनिया के सारे देशों के लिए एक ही कीमत पर है, है? उसके लिए भारत के लिए कोई विशेष कीमत तय नहीं की जाती। हमारे यहाँ जो कीमतें बढ़ रही हैं, हम दुनिया में ग्लोबल एवरेज से ज़्यादा पेट्रोल की प्राइस पे कर रहे हैं। और हमारे पास जो पेट्रोल और डीजल की प्राइस के आंकड़े उपलब्ध हैं, जिन, जिन्हें हम दो तरीके से किसी भी देश में petrol Diesel की प्राइस की के आंकड़ों को दो तरह से नापा जाता है। एक उनका पैमाना होता है कि डॉलर में, चूँकि डॉलर अंतर्राष्ट्रीय पैमाना है तो डॉलर के हिसाब से प्रति डॉलर में कीमत कितनी है petrol Diesel की अलग अलग देशों में। और दूसरी चीज़ ये कि उस परचेजिंग पावर पैरिटी के हिसाब से, यानी किसी देश की क्रय शक्ति कितनी है, क्षमता कितनी है, उस हिसाब से से petrol Diesel की कीमतें क्या होती हैं। और दोनों पैमाने इसलिए हैं, डॉलर का पैमाना इसलिए कि आप पूरी दुनिया में एक समान ढंग से नाप सकें, क्योंकि सबकी अलग अलग करेंसीज हैं हैं उन करेंसीज के हिसाब से से कीमत है। और किस देश की क्रय क्षमता कितनी है, गरीबी कितनी है, वहाँ लोगों की खर्च करने की हैसियत कितनी है, उसके हिसाब से कीमतें क्या। और इन दोनों में भारत भारत ग्लोबल एवरेज से काफ़ी ऊपर है। जो जून तक का आंकड़ा हमारे पास था, जून की शुरुआत तक का आंकड़ा हमारे पास था, ग्लोबल petrol price और diesel price को मॉनिटर करने वाले जो वाले जो वेबसाइट है, एग्रीगेटर्स हैं, उनके हिसाब से दुनिया में जो एवरेज प्राइस था वो 1.18 लीटर डॉलर पर लीटर के हिसाब से था। भारत उससे काफ़ी ऊपर था, मतलब ये उस समय पचासी छियासी रुपए के आसपास है, हम सौ के ऊपर निकल चुके हैं। यानी हम दुनिया में जो औसत है है बड़े और छोटे देशों का मिलाकर, उस मामले में हम पेट्रोल की कीमतों में दुनिया के औसत से ज़्यादा हैं। यानी हमारी सरकार हमारी गरीब आबादी को दुनिया में सबसे महँगा petrol Diesel बेच रही है। और यही स्थिति लगभग डीजल के मामले में। परचेजिंग पावर पैरिटी का जो पैमाना है, यानी किसी देश की क्रय शक्ति क्षमता का जो पैमाना है, उसमें भी हम सबसे ऊपर हैं। हमारे हम South Africa, Russia, Korea, US, ये सब हमसे बहुत नीचे हैं। यानी पेट्रोल की कीमतें ना तो अंतरराष्ट्रीय स्तर पर अंतरराष्ट्रीय औसत के बराबर हैं और ना ही हमारी क्रय शक्ति क्षमता के बराबर है। पर पिछली सरकारों से और बाकी सरकार की तुलना में दो बड़े ढांचागत परिवर्तन आए जिन्हें हमारे लिए समझना ज़रूरी। 2014 से पहले जीएसटी नहीं था, Petrol Diesel की रिजीम एक्साइज और सेल टैक्स के का हिस्सा थी और एक हिस्सा कच्चे तेल के आयात पर इंपोर्ट ड्यूटी के तौर पर लगता था। Petrol Diesel को को आ, समा पे लागू होने वाले करों का ढांचा कुछ इस तरीके का था। केंद्र सरकार एक्साइज ड्यूटी और कस्टम ड्यूटी लगाती थी और राज्य सरकार इस पर सेल टैक्स लगाती थी। जीएसटी 2000 जीएसटी आने से पहले सर, केंद्र सरकार ने Petrol Diesel पर ड्यूटी कीमतें बढ़ानी शुरू कर दी। हमें याद होगा कि वो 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 चर्चाएँ कि नई सरकार आई थी और अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में कच्चे तेल की कीमतें नीचे थी, न्यूनतम पर थी और कहा गया था कि भारत में अचानक सस्ता तेल आ गया है और नई सरकार के लिए बाउंटी है, उसे बड़ा, बड़ा लाभ है। उस समय भी उसी समय से Petrol Diesel पर एक्साइज ड्यूटी बढ़ना और केंद्र सरकार के टैक्स बढ़ना शुरू हो गए थे। आ, हम इस पर चर्चा भी कर चुके हैं और उस दौरान पहले दो साल में जो सरकार ने एक्साइज ड्यूटी से कीम से रेवेन्यू बढ़ाया था उसका एक हिस्सा राज्यों को ट्रांसफ़र भी किया था, था राज्यों के पास पैसा गया था। तो 2014 के बाद पहली बार भारत में Petrol Diesel पर पर टैक्सेशन बढ़ना शुरू हुआ हुआ उतनी तेज़ी से जो हमने नहीं देखा था। फिर आ गया जीएसटी। जीएसटी ने आकर इनडायरेक्ट टैक्सेस का पूरा ढांचा बदल दिया, Petrol Diesel उसके दायरे में नहीं था।
केंद्र सरकार और राज्य सरकारों को अपेरेंटली उससे नुकसान हुआ जीएसटी से, क्योंकि दरें कम हुई, काफी काफी सारी असंगतियां दूर करने की कोशिश की गई, राज्य केंद्र सरकार को सेस लगाना पड़ा, राज्यों को खर्च की भरपाई करनी पड़ी। जीएसटी एक खराब, एक लचर टैक्स व्यवस्था थी, सही ढंग से आज भी लागू नहीं हो पाई। राज्य सरकारों ने जीएसटी को आने के बाद राज्य सरकारों को यह मौका मिला कि वो और ज्यादा टैक्स petrol Diesel पर बढ़ा सकें, क्योंकि उनको जो नुकसान सिद्धांत हो रहा था जीएसटी से उसकी कुछ भरपाई केंद्र सरकार कर रही थी और कुछ भरपाई उन्होंने वहां से शुरू की थी, और इसलिए 700% टैक्सेशन बढ़ा 2014 के बाद से petrol Diesel petrol Diesel पर, क्योंकि केंद्र सरकार ने जो अपने जो जीएसटी से होने वाले नुकसान की भरपाई थी वो इसको निचोड़ कर की, राज्य सरकारों ने ने जो जीएसटी के आने के बाद होने वाले नुकसान की भरपाई थी वो भी इस टैक्सेशन को निचोड़ कर की, और इस बीच में petrol Diesel की कच्चे तेल की कीमतें कम होने का फायदा लोगों को ट्रांसफर नहीं किया गया। जबकि हम बराबर सरकारें हमारे सामने ये ये फसाद लाती हैं, ये दावा करती हैं कि भारत की कीमतें तो अंतर्राष्ट्रीय बाजार से, से आ, जुड़ी हुई, तो वो तो उतना ही सच है जितने बाकी राजनीतिक सच भारत में बोले जाते हैं, हैं? तो अब हुआ, हम जहां पहुंच गए वहां हम एक ट्रैप में चले गए हैं, जो समझना भारत के लोगों के लिए के लिए बहुत जरूरी है। जिस सवाल का आप जब आप पूछ रहे हैं कि सरकारें क्या विकास योजनाओं के लिए ही पैसा लगाती हैं, टैक्स लगाती हैं, हमें नहीं पता petrol Diesel का पैसा किस विकास योजना में खर्च होता है, कहाँ मिलता है किसको, क्योंकि हमने पिछले एक दो साल में सरकार की हर प्रमुख स्कीम को असफल होते देखा जब लोग सबसे ज्यादा जरूरत में थे, कहीं लोगों को, को डायरेक्ट डिलीवरी में कहीं नहीं गई। हम एक ट्रैप में चले गए। वो ट्रैप ये है, और वो ट्रैप सरकार ने खुद बना लिया। ट्रैप ये है कि जब petrol Diesel की कीमत अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमत कम रहती है, तब सरकार लालची होकर उससे ड्यूटी उगाना शुरू कर देती है, निकालना शुरू कर देती है, जो सरकार के तमाम खर्चों का की की, आ, की भरपाई करती। और जब कच्चे तेल की कीमत ऊपर बढ़ती है तब सरकार दबाव में आ जाती है, क्योंकि तब अगर वो कम करेगी तो तेल कंपनियों को नुकसान होने लगेगा।
जब कोई चुनाव नजदीक होता है तो तेल की कीमतें कुछ दिन बढ़ना रुक जाती हैं। चुनाव खत्म होते ही सरकार फिर तेल के भाव को भूल जाती है। बंगाल चुनाव के बाद दो दर्जन बार तेल की कीमतें बढ़ चुकी हैं। बुधवार को सरकार ने फर्टिलाइजर सब्सिडी का ऐलान किया था तो कहा था कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कीमतें घटेंगी तो सब्सिडी रिवाइज की जाएगी, यानी घटा दी जाएगी। यही बात सरकार तेल पर लागू क्यों नहीं करती कि जब अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चा तेल सस्ता है तो ज्यादा टैक्स ले लिया, अब कच्चा तेल महंगा है तो टैक्स में कटौती करे। लेकिन ऐसा कुछ हो नहीं रहा है। ऐसा लगता है कि सरकार को तेल की बढ़ी हुई कीमतों और लोगों पर पड़ते बोझ से कोई मतलब ही नहीं है। एक तरफ सरकार कोविड के नाम पर राहत पैकेज की घोषणाएं कर अपनी पीठ थपथपाती है और दूसरे हाथ से लोगों की जेब से पैसे निकाल रही है, और इसमें केंद्र और राज्य दोनों की सरकारें बराबर शामिल हैं। आज के शो में बस इतना ही। आप अपना ख्याल रखिए। शुक्रिया।